आज की वीडियो में हम करेंगे कुछ sleep related word meanings. So first word है पेट के बल सोना। इसे हम English में बोलेंगे sleep on stomach. Sleep on stomach मतलब पेट के बल सोना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैं पेट के बल सोता हूँ। इसे हम English में बोलेंगे I sleep on my stomach. I sleep on my stomach मतलब मैं पेट के बल सोता हूँ। नेक्स्ट है पीठ के बल सोना। इसे हम English में बोलेंगे sleep on back. Sleep on back मतलब पीठ के बल सोना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैं पीठ के बल सोता हूँ। इसे हम English में बोलेंगे I sleep on my back. I sleep on my back मतलब मैं पीठ के बल सोता हूँ। नेक्स्ट है सुलाना। इसे हम English में बोलेंगे put someone to sleep. Put someone to sleep मतलब सुलाना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, बच्चे को सुला दो। इसे हम English में बोलेंगे put the baby to sleep. Put the baby to sleep मतलब बच्चे को सुला दो। नेक्स्ट है लोरी सुनाना। लोरी सुनाने को हम English में बोलेंगे sing a lullaby. Sing a lullaby मतलब लोरी सुनाना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैं लोरी सुना रही थी। इसे हम English में बोलेंगे I was singing a lullaby. I was singing a lullaby मतलब मैं लोरी सुना रही थी। नेक्स्ट है घोड़े बेचकर सोना मतलब गहरी नींद में सोना। घोड़े बेचकर सोने को हम English में बोलेंगे sleep like a log. Sleep like a log मतलब घोड़े बेचकर सोना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, वो घोड़े बेचकर सो रहा था। इसे हम English में बोलेंगे he was sleeping like a log. He was sleeping like a log मतलब वो घोड़े बेचकर सो रहा था। नेक्स्ट है करवट बदलना। जब हम बेचैन होते हैं तो नींद नहीं आती तो करवट बदलते हैं। बाय the way करवट बदलने को हम English में बोलेंगे toss and turn. Toss and turn मतलब करवट बदलना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैं सारी रात करवट बदलता रहा। इसे हम English में बोलेंगे I keep tossing and turning all night. I keep tossing and turning all night मतलब मैं सारी रात करवट बदलता रहा। नेक्स्ट है खर्राटे लेना। रात को सोते समय कई लोग खर्राटे लेते हैं। वैसे खर्राटे लेने को English में बोलेंगे स्नोर। स्नोर मतलब खर्राटे लेना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैं सोते समय खर्राटे लेता हूँ। इसे हम English में बोलेंगे I snore while sleeping. I snore while sleeping मतलब मैं सोते समय खर्राटे लेता हूँ। नेक्स्ट है उबासी लेना। कुछ लोग सुस्ती में उबासियाँ लेते हैं। बाय the way उबासी लेने को English में बोलते हैं यॉन। यॉन मतलब उबासी लेना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, उबासी मत लो। इसे हम English में बोलेंगे डोंट यान। डोंट यान मतलब उबासी मत लो।
नेक्स्ट है डरावना सपना। डरावने सपने को हम English में बोलते हैं नाइटमेयर। नाइटमेयर मतलब डरावना सपना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मैंने कल रात एक डरावना सपना देखा। इसे हम English में बोलेंगे I had a nightmare last night. I had a nightmare last night मतलब मैंने कल रात एक डरावना सपना देखा। आप लोग मेरी वीडियो को लाइक नहीं करते, अभी के अभी वीडियो को लाइक कीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है। मेरे चैनल को भी अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट है नींद आना। इसे हम English में बोलते हैं फील स्लीपी। फील स्लीपी मतलब नींद आना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, मुझे नींद आ रही है। इसे हम English में बोलेंगे I am feeling sleepy. I am feeling sleepy मतलब मुझे नींद आ रही है। नेक्स्ट है झपकी लेना। झपकी लेने को हम English में बोलते हैं नैप। नैप मतलब झपकी लेना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, झपकी ले लो। इसे हम English में बोलेंगे take a nap. Take a nap मतलब झपकी ले लो। नेक्स्ट है अलार्म लगाना। अलार्म लगाने को हम English में बोलेंगे set the alarm. Set the alarm मतलब अलार्म लगाना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, सात बजे का अलार्म लगा दो। इसे हम English में बोलेंगे set the alarm for seven o'clock. Set the alarm for seven o'clock मतलब सात बजे का अलार्म लगा दो। नेक्स्ट है अलार्म बजना। अलार्म बजने को हम English में बोलेंगे गो ऑफ। गो ऑफ मतलब अलार्म बजना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, अलार्म नहीं बजा। इसे हम English में बोलेंगे the alarm didn't go off. The alarm didn't go off मतलब अलार्म नहीं बजा। And the last one is नींद में चलना। कई लोगों की आदत होती है नींद में चलने की। बाय the way नींद में चलने को English में बोलते हैं स्लीप वॉक। स्लीप वॉक मतलब नींद में चलना। जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, वो नींद में चल रहा था। इसे हम English में बोलेंगे he was sleep walking. He was sleep walking मतलब वो नींद में चल रहा था। इन दोनों के आंसर्स लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।